तो दोस्त कैसे हो यार, होप सब बढ़िया होंगे। आज करने वाले हैं project19 और उसका पार्ट नंबर 3 है ना। अभी तक हमने दो पार्ट्स कवर कर लिए हैं, सही है। अगर आपने अभी तक वो नहीं देखे हैं तो यार उसको एक बार जाके देख लो। तो प्रोजेक्ट में आप ऐसा फील करोगे कि हाँ, कंटिन्यू फील करोगे कि भाई सब आ रहा है, मज़ा आ रहा है, ठीक है। तो आज उसी का ही हम कुछ क्रिएट करने वाले हैं, मैं बताऊंगा अभी क्या क्रिएट करने वाले हैं। और इसके बाद हमें एक दो पार्ट और लग सकते हैं ना, फोर, पार्ट नंबर 4 या 5, मतलब देखते हैं अगर हुआ तो, वरना 4 में मैं सोचूंगा कंप्लीट कर दूँ, सही है। तो उसमें हम क्या बनाने वाले हैं, उसमें हम पॉइंट टेबल करके बनाएंगे, जो IPL की पॉइंट टेबल होती है ना वो बनाएंगे। अभी तो हम क्या करेंगे, अभी मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि हम क्या करने वाले हैं आज, सही है। थोड़ा सा मतलब यूआई पे काम करेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं है ना। तुम देख सकते होंगे वीडियो की ड्यूरेशन भी छोटी है, है ना। तो अगर IPL टाइप करूँ और यहाँ मुंबई हार रही है भाई, हार रही है और जीत भी सकती है, पता नहीं। तो मैं पॉइंट पे आते हैं, हम क्या बनाने वाले हैं, हम ऐसा कुछ बनाने वाले हैं, ठीक है। अभी तक हमारा ऐप बहुत गंदा सा दिख रहा है, मतलब सिर्फ टीम आ रही है और, अ, रिजल्ट दिख रहा था। आज उसको थोड़ा सा अच्छा करेंगे, प्रॉपर कार्ड बनाएंगे, सही है। टीम दिखे, टीम का स्कोर दिखे और ये सारी चीज़ें दिखे, है ना। संडे 5 मई, मतलब ये चीज़ें दिखनी चाहिए और कौन सा मैच है, समथिंग ऐसा, कितने बजे स्टार्ट होगा, ऐसा ऐसा हमारा दिख जाना चाहिए, सही है। देन उसके बाद क्या बनाएंगे, उसके बाद हमारा कुछ एम रहेगा ये बनाने का। ऑल्दो हमने ये वाली functionality डेवलप कर ली है, ठीक है, कि हम उस पर बटन पर क्लिक कर रहे हैं तो ये वाली टीम आ रही है, उस पर क्लिक कर रहे हैं तो वाली टीम आ रही है, ठीक है। इतनी functionality हमने डेवलप कर ली है, बट हम ये चीज़ बनाने वाले हैं कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं किंग्स पे हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे इसके नीचे एक लाइन आ रही है, ठीक है, और उसका कलर भी डार्क है, वो फेड हो गया, ठीक है, इस पर क्लिक करा तो ऐसा हो गया। तो ये functionality बनाने वाले हैं, ठीक है। तो धीरे धीरे क्या करोगे तुम, छोटे छोटे हम फीचर्स सीख रहे हैं और ये फीचर्स हमारे कब काम आएंगे, जब हम मेजर प्रोजेक्ट बनाएंगे, ठीक है, बड़ा प्रोजेक्ट बनाएंगे, उसमें हमारे छोटे छोटे फीचर्स काम आ रहे होंगे। वहाँ भी मैं एक्सप्लेन करूँगा, लेकिन उस हद तक एक्सप्लेन नहीं करूँगा कि हाँ जैसे कि हाँ एक एक चीज़ बताऊँगा कि ये क्यों किया, ये क्यों किया, देखो ऐसे कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि अगर मैंने वहाँ भी ऐसा एक्सप्लेन किया तो क्या पता तुम अभी बोर हो गए ना, इतनी लंबी लंबी वीडियोज आ रही है और इतने फीचर्स नहीं कर रहे हैं। लेकिन देखो इतना तो मानना पड़ेगा तुम्हें डिटेल में सारी चीज़ें ना कि हाँ समझ में आ रही है, थोड़ा सा टाइम लग रहा है वो सारी चीज़ें, बट हाँ समझ में आ रही हैं चीज़ें, सही है। तो दोस्त वही कि हम ये चीज़ बनाएंगे आज, इतना सही काम करेंगे, थोड़ा सा यूआई बनाएंगे, ठीक है। ये वाला डेटा कैसे लाए हैं ना, पूरा ये वाला कार्ड, ये मैच दिखना चाहिए, ये सारी चीज़ें बनाएंगे, सही है, ठीक है जी। आगे बताइएगा, आगे कुछ नहीं, बस स्टार्ट करते हैं ना, यूआई वगैरह बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं फोल्डर वगैरह खोल लेता हूँ, ओपन कर लेता हूँ, सही है। जल्दी से वेब डेव कोर्स कर्सर के अंदर डालो इसको, ठीक है। यही है, हम यही कुछ कर रहे थे, ठीक है। और इसके अंदर मुझे क्या टेलविंड लगानी पड़ेगी, तो पहले मैं टेलविंड ले आता हूँ। कैसे लाऊंगा, सिंपल सा यहाँ पे सर्च कर लेना है। आ, सही है। तो कुछ तो फ़ायदा हो यार, माइक ख़रीदा है ना, बंद कर दो, एडिटिंग में टाइम बच जाएगा, सही है। तो हाँ क्लियर कर देंगे, ठीक है। अब क्या करना है, पहले तुम्हें सी डी करके कहाँ जाना है, React project 19 के अंदर, और ये चीज़ पेस्ट कर देनी है। <coughs> अब ये क्या कर रहा हूँ मैं, टेलविंड इंस्टॉल कर रहा हूँ, ठीक है। बहुत बेसिक से स्टेप है, सबको आता होगा, इतना तो मैं मान के चल रहा हूँ दोस्त, है ना। अगर ये नहीं आता तो दोस्त मतलब क्या कर रहे हो यार तुम, हैं? तुम्हें टेलविंड मैंने सिखा दी है फिर भी तुम्हें नहीं आता, ऐसा कैसे हो सकता है भाई, ठीक है। ये चीज़ कर लिया, ये पूरी पूरी फाइल कॉपी कर लो, वरना ये जो पर्टिकुलर पार्ट है ये भी कॉपी कर सकते हो, तुम्हारी इच्छा है। और ये तुम्हें दिख रहा है कि कहाँ इसको पेस्ट करना है, आओ करते हैं। कहाँ गया फोल्डर, ये रहा टेलविंड कॉन्फिग, ठीक है। इसको हटाओ पूरे को और पेस्ट कर दो। <coughs> इसको उठाओ, ठीक है। और इसको उठाने के बाद इसको कहाँ देखो, इसमें देख लिख रखा है ना यहाँ पे, मुझे तो पता है इसलिए मैं कर रहा हूँ, और ये मैंने तुम्हें बता भी रखा है ना। तुम ये बोलोगे तुम यार ये क्यों नहीं बता रहे हो ना, कोई अगर देख रहा हो नया व्यक्ति, तो दोस्त ये सारी चीज़ें हम कर चुके हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम कर चुके हैं प्रीवियस लेक्चर में। और अगर तुम नए हो तो तुम ये समझ लो कि जो चीज़ मैं इतना फोकस नहीं कर रहा हूँ, जैसे कि मैंने धड़ाधड़ इंस्टॉल कर लिया ना, इतना कुछ बताया नहीं क्या स्टेप बाय स्टेप है ये सारी चीज़ें, तो वो मैं कहीं ना कहीं बता चुका हूँ प्रीवियस लेक्चर्स में, तो इसलिए मैं उस पर इतना गौर नहीं कर रहा हूँ, ठीक है यार। तो वाली चीज़ है। अब मैं इसको N P M run dev कर देता हूँ, तो चल जाना चाहिए हमारा प्रोजेक्ट, ठीक है, चल जाना चाहिए। चलिए मस्त एकदम है ना, जूम है, इसको जूम आउट करते हैं, ठीक है। तो ये हमने कुछ बना रखा था, ठीक है। सारी तुम्हें डिटेल आ रही है IPL का, कौन सा मैच कब स्टार्ट होगा, कितने बजे होगा, ये भी सारी चीज़ तुम्हारे पास है दोस्त, है ना। ये सारी भी चीज़ें तुम्हारे पास हैं ही, ठीक है। और तुम अगर किसी पर्टिकुलर टीम पे क्लिक करते हो तो ये सारी चीज़ आ जाएंगी। अभी तो हमने डेटा फिक्स कर रखा है दोस्तों ना, ये वाला डेटा <coughs> और ये वाला डेटा फिक्स कर रखा है ना। तुम एपीआई का यूज़ करके भी कर सकते हो, सही है। और मैंने सारी चीज़ें बताई थी कि अपनी एपीआई की बना लेना, ठीक है। उसकी यार तुमने लिमिट एक्सीड कर दी है, तो चलो कोई बात नहीं, बट हाँ तुम अपनी यार लॉगिन वगैरह करके बना लेना। और कहाँ से ले रहा हूँ ये एपीआई वगैरह, रैपिड एपीआई से, ठीक है। क्रिक बस करके लिखना, वहाँ पे तुम्हें डिटेल मिल जाएगी। या फिर तुम्हें इतनी टेंशन नहीं करनी है तो लेक्चर नंबर फर्स्ट देख लेना, किसका मतलब part number first project number 19 का, उसमें सारी डिटेल है। सही है जी, सही है जी। तो आज इसको थोड़ा बनाने वाला अच्छे से, लेकिन उसको अच्छे से पहले बनाने से पहले हम ये कुछ बनाएंगे, ठीक है।
ये बनाएंगे ना, ये वाली functionality बना लेते हैं सबसे पहले, जिससे कि मतलब सही रहे, है ना। कौन सी वाली, ये वाली, ठीक है। ये लाइन आ रही है, ये वाली functionality बना लेंगे ना दोस्त, तो मतलब पहले इस पर काम करते हैं क्योंकि इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, मतलब टाइम तो नहीं लगेगा लेकिन मैं तुम्हें समझाऊंगा एक एक चीज़ें, तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। सही है जी, ठीक है जी, समझाओ निशांत भाई, तो समझाने पे आए आएंगे, ठीक है, अब आते हैं समझाते हैं। तो सबसे पहले क्या देखो, ये एम आई के के आर पता ही नहीं चल रहा है ना, एम आई के के आर अलग अलग है, एक साथ है, तो इसको थोड़ा अच्छे से दिखाते हैं। कहाँ पे होगा ये मैच डिटेल में जाओगे तुम, या इन पेज नेविगेशन पे होगा। हाँ, इन पेज नेविगेशन ये वाला है ना, ये हमारा बटन है, ये बटन वही है एम आई वगैरह के, सही है। तो इसमें अब हम क्या टेलविंड ऐड करने वाले हैं, बेसिकली सी एस एस ही मान लो, है ना, सी एस एस फ्रेमवर्क होता है, ठीक है, क्या होता है टेलविंड और क्या ये है, सही है। तो तुम ऐड कर लो फॉर एग्जांपल बी जी, थोड़ा ग्रेइश या थोड़ा ब्लू, जो मैं अभी तो ऐसे ही कर रहा है ना, इतनी डिज़ाइनिंग वाला पार्ट देख रहे हैं, बट हाँ ये देखो हो गया। अब तुम बोलोगे तो एक साथ हो गया, नहीं ये अलग अलग है मेरे दोस्त, है ना। अब पता क्या चलेगा अलग अलग है, तो मार्जिन राइट करो, दिखा अलग अलग हैं। अब इनको थोड़ा सा चौड़ा बनाना है तो पी छः दे दो, तो ऐसा ऐसा बड़ा भद्दा भद्दा लग रहा है, बट ठीक है ना, कोई बात नहीं, समझ तो आ रहा है ना। डिज़ाइनिंग कर लेंगे दोस्त, है ना, डिज़ाइनिंग कर लेंगे, लेकिन मेरा यहाँ पे मेन मोटिव आपको ये बताने का है कि मैं ये वाला फीचर डेवलप करके दिखाऊं तुम्हें, है ना। कौन सा वाला फीचर, ये वाला है ना, ये वाला। तो ये वाला फीचर डेवलप कर रहे हैं, बस आ ही गए, आ ही गए उस फीचर तक, तो टेंशन मत लो बस, ठीक है। इसको तुम कलर चेंज करना चाहो कर लो, ये ये पता यही होता है, ये अच्छा नहीं लग रहा, वो अच्छा नहीं लग रहा, इसलिए मैं इतना फोकस नहीं करता हूँ डिज़ाइनिंग में ना। मेन पता तुम्हें बैकएंड में मज़ा आएगा यार, तुम बैकएंड में स्वाद लेना, है ना, इसमें इतना स्वाद तुम्हें नहीं आएगा। एक्स, ठीक है, थोड़ा सा बटन बन गया तो डिज़ाइनिंग कर लेंगे, उसमें कोई दिक्कत वाली बात है नहीं इतनी। मेन फोकस आपको मैं कराऊंगा बैकएंड में, बैकएंड में काफ़ी मज़ा आएगा सच्ची। अब पता है इसमें थोड़ा सा और डिज़ाइनिंग कैसे कर सकते हैं, इसको बॉर्डर राउंडेड कर दो समथिंग ऐसा, मतलब काफ़ी चीज़ें हैं, वो चीज़ हम कर सकते हैं, ठीक है जी, ठीक है जी। तो ये चीज़ समझ में आ गया दोस्त, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, ये हटा लेता हूँ मार्जिन राइट वाला सीन, ऐसे ही रहने देते हैं, लेकिन इनके बीच में गैप है, ठीक है, तो ऐसे ऐसे कर लेते हैं, ये भी ठीक लग रहा है, ठीक है, ये भी ठीक लग रहा है, सही है दोस्त। तो ये अब बटन दिख रहा है तुम्हें ना, बटन दिख रहा है, सही है, ठीक है। थोड़ा होवर वगैरह लगा लेंगे वो बाद में, ये बटन हमारे पास आ गए दो, लेकिन मुझे ना ये वाला फीचर डेवलप करना है। कौन सा फीचर डेवलप करना है, एक एक स्टेप बाय स्टेप जाएंगे ना, टेंशन नहीं लेनी ना तुम्हें ना मुझे, स्टेप बाय स्टेप जाएंगे। सबसे पहले यार देखो तुम, जब मैं इस ऐप को रिलोड करूँगा तो मेरा एम आई पे होना चाहिए ना, ये हमारे रोहित शर्मा सर जी की टीम दिखनी चाहिए, सही है।
जो कि दिख भी रही है। बट यहाँ पे एक दिक्कत है, ये के के आर की हम टीम नहीं दिखा रहे तो के के आर का जो कलर है है ना, वो थोड़ा सा लाइट होना चाहिए ना, उसकी ओपेसिटी कम होनी चाहिए लाइक हेयर टाइटन्स की क्या है ओपेसिटी कम है और रॉयल चैलेंजर्स की ओपेसिटी ज़्यादा है ना, देख रहे हो ये थोड़ा तुम्हें एकदम ऐसा हाईलाइटेड दिख रहा है, वो इतना हाईलाइटेड नहीं दिख रहा है। तो सबसे पहले ये वाली functionality हम बिल्ड करेंगे, है ना, ये वाली कैसे बिल्ड करेंगे, तो बहुत ईजी है, सच्ची एक लाइन का कोड है, उसको समझना हमें, ठीक है। तो देखो ध्यान से देखो, इनिशियली ये मेरा क्या है, ध्यान सुनो, ये क्या है मेरा हाईलाइटेड है, ये हाईलाइटेड नहीं है, ठीक है। आओ, ये हाईलाइटेड होना चाहिए, ये हाईलाइटेड नहीं होना चाहिए इनिशियली, लेकिन जैसे मैं इस पर क्लिक करूँ तो ये हाईलाइटेड हो जाना चाहिए, ये अनहाईलाइटेड हो जाना चाहिए। कैसे करेंगे जी, बताते हैं कैसे करेंगे, ठीक है। तो इतना तो आप ये समझ गए होंगे कि भाई मुझे इसमें सी एस एस तो लगानी पड़ेगी, है ना, ठीक है। और कैसे सी एस एस लगानी पड़ेगी जिसको मैं मॉडिफाई कर सकूँ, है ना, किसी इवेंट पे, मतलब समझ रहे हो, इवेंट बोलो या फिर मतलब कुछ तो लॉजिक लगा रहा हूँ, उस पर मैं मॉडिफाई कर रहा हूँ मेरी सी एस एस, सही है, सही है। और जब मुझे सी एस एस मॉडिफाई करनी है तो अब तुम देखो, अगर तुमने ये चीज़ देख रखी है अभी तक तो इस सिंटैक्स से फैमिलियर होंगे तुम, लेकिन यहाँ पे हम कुछ नया करने वाले हैं। और नया क्या करने वाले हैं, अब देखो हम क्लास नेम इसके अंदर पूरी सी एस एस क्लासेस लिखते हैं। अब इसके साथ और साथ हम क्या जोड़ने वाले हैं दोस्त बताओ, जावा स्क्रिप्ट का कोड भी जोड़ने वाले हैं ना। जावा स्क्रिप्ट के बेस पे हम इसको सी एस एस को चेंज करेंगे, सही है जी, सही है जी। आगे बताइएगा, आगे बताते हैं। अब इसके अंदर आप अपनी सी एस एस लिख सकते हैं। कहने का मतलब सिंपल सा ये है कि तुमने पहले मतलब जावा स्क्रिप्ट लिख सकते हैं ना, तो ये करली ब्रेसेस लगाने पड़ेंगे ना, curly braces is very important यहाँ पे कि हाँ भाई करली ब्रेसेस लगाओगे तो उसके अंदर तुम अपनी जावा स्क्रिप्ट लिख सकते हो। तो हमने ये लगाया, फिर इसके अंदर ये जावा स्क्रिप्ट लिखते हैं। बेसिकली इतने कोड मैंने इसलिए लगाया कि हाँ इस, इस पर्टिकुलर जो पैरेंथेसिस है इसके अंदर मैं जावा स्क्रिप्ट लिखूंगा, ठीक है। अब लॉजिक क्या आएगा, लॉजिक मैं तुम्हें बताता हूँ, है ना। लॉजिक क्या आएगा, लॉजिक ये आएगा कि तुम्हारा इंडेक्स, ठीक है, इक्वल इक्वल टू आई है, ठीक है। अभी मैं लिख रहा हूँ तुम्हें बताता हूँ जस्ट, है ना, लिख रहा हूँ फिर बताता हूँ, रुको, ठीक है जी। तो क्या करो, टेक्स्ट को ब्लैक ही रहने दो, ठीक है, अदरवाइज टेक्स्ट को ग्रे चार से कर दो। कुछ दिखा, हो गया भाई, इतना सा कोड था। अब मैं तुम्हें ये कोड समझाता हूँ ना, ये कोड समझने में ना तुम्हें थोड़ा सा टाइम लग सकता है अगर तुम्हें ये चीज़ें नहीं पता है, ठीक है। एक एक चीज़ समझेंगे, सारी चीज़ें अच्छे से समझेंगे, ठीक है। तो मैंने क्या बोला तुमसे, आओ इधर आओ। मैंने क्या बोला तुमसे, ये मेरे पास क्या है, दो बटन है, ठीक है, दो बटन है, सही है। एक बटन ये रहा, एक बटन ये रहा, सही है। इनका कोड मेरे पास कुछ ऐसा सा आया था बटन, ठीक है। मैं बी ले रहा हूँ, बोल्ड टैग मान लो यार तुम, बी टी एन ले लेते हैं, ठीक है। और बी टी एन लेने के बाद <coughs> तुम कहाँ जा रहे हो भाई? क्लास नेम है, ठीक है, और ऑन क्लिक का फंक्शन है, जिससे कि हम क्या कर रहे हैं, चेंज कर रहे हैं ना, वो टॉगलिंग कर रहे हैं, ठीक है, ठीक है। <coughs> अब यार ये चीज़ हो गई, और यहाँ पे तुम देख सकते हो बीजी कलर वो तो हमने इनिशियल है, है ना, ये सारी चीज़ें हैं, बट ये कंडीशन समझो ना, ये कंडीशन समझो, ये कंडीशन के बेस पे तो कलर चेंजेस हो रहे हैं, ठीक है, ये कंडीशन समझाओ। यहाँ पे लिखा है index equals to equals to I. Index क्या है, पहली बार रेंडर हुआ तुम्हारा ऐप, ठीक है, इंडेक्स क्या है, जीरो है ना, जो इनिशियल वैल्यू क्या है वो जीरो है, ठीक है। तो अब क्या होगा, ध्यान से देखना, पहली पहली बार रेंडर हुआ, ठीक है, ये एम आई का बटन है, ठीक है, ये के के आर का बटन है, इतनी बात समझ में आ गई दोस्त, ठीक है। इसको मैं एक मिनट के लिए हटा देता हूँ। ये एम आई का बटन है, ये के के आर का बटन है, ठीक है। और इसका इंडेक्स क्या है, इसका इंडेक्स जीरो है, इसका इंडेक्स क्या है दोस्त, वन है, ठीक है। अब यहाँ पे मेरा जो इंडेक्स है जो कि मैंने सेट कर रखा है वो डिफॉल्ट क्या है, वो डिफॉल्ट जीरो है, ध्यान से देखना, वो डिफॉल्ट जीरो है, ठीक है। अब मेरी कंडीशन चेक होगी वही क्लास नेम वाली, जैसे रेंडर हो रहा होगा, जैसे रेंडर हो रहा होगा, मेरी कंडीशन चेक होगी क्लास नेम वाली कि भाई साहब तुम्हारा जो इंडेक्स है वो equals to equals to I है, और आई क्या है, ये है, आई इक्वल्स टू जीरो लिख देता हूँ ना, आई इक्वल्स टू वन लिख देता हूँ, तो हाँ जीरो इक्वल्स टू जीरो, ठीक है। तो ये चीज़ क्या हो गई, करेक्ट हो गई। तो यहाँ पे मैं टेक्स्ट को क्या कर दूंगा, टेढ़ा क्यों लिख रहा हूँ मैं इतना, हाँ, टेक्स्ट को मैं ब्लैक कर दूंगा, सही है। ध्यान से देखना दोस्त, टेक्स्ट को ब्लैक कर दिया, और ये कंडीशन दोनों के लिए चेक होगी, ये नहीं कि ये एक बटन के लिए चेक होगी, नहीं, जैसे तुम्हारा ऐप चलेगा, क्योंकि वो मैप का फंक्शन कितनी बार चल रहा है, मैप दो बार चल रहा है ना, ठीक है, दो बार तुम्हारे बटन रेंडर हो रहे हैं। सेम चीज़ इसके लिए चेक होगी, इंडेक्स जीरो है वन है, तो ये चेक होगा, तो कंडीशन क्या होगी, नहीं इक्वल होगी, क्योंकि आई इक्वल्स टू वन है और ये वो है तुम्हारा जीरो, ठीक है। मैं लिख भी देता हूँ, इंडेक्स इक्वल्स टू आई नहीं है, तो इसका कलर क्या होगा, इसका कलर होगा वही तुम्हारा ग्रे, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई दोस्त, समझ में आ गई। अब ये तो बेसिक कंडीशन होगी, ठीक है। अब बात बात आती है ऑन क्लिक पे। जैसे तुम ऑन क्लिक पे करते हो है ना, तो हमने क्या कर रखा है, यूज़ स्टेट का हुक का यूज़ कर रखा है, जिसके थ्रू तुम्हारा पूरा का पूरा ऐप क्या होता है, दोबारा से री रेंडर होता है, ठीक है। जैसे री रेंडर होगा मतलब ये बटन भी री रेंडर होंगे ऑब्वियसली, और जैसे ऑन क्लिक करोगे तो हमने क्या कर दी, वैल्यू चेंज कर दी, वैल्यू जीरो से क्या कर दी, वैल्यू जीरो से वन कर दी, ठीक है। अब इंडेक्स की वैल्यू कितनी होगी, वन होगी, वन होगी होगी। ध्यान से देखना, दोनों इंडेक्स की वैल्यू ऑब्वियसली वन हो जाएगी, है ना, क्योंकि हमने चेंज कर दी किसके थ्रू, ये ऑन क्लिक के थ्रू, ठीक है। तो अब ये कंडीशन मैच करो, क्या तुम, ये तो एम आई की टीम है ना, क्या तुम्हारा आई इक्वल्स टू जीरो और ये चीज़ वन इक्वल है, नहीं, ये चीज़ क्या है, इक्वल नहीं है, तो इसका टेक्स्ट का कलर क्या हो जाएगा, ग्रे। और क्या ये इक्वल है, हाँ जी बिल्कुल इक्वल है, तो इसका कलर क्या हो जाएगा, ब्लैक।
तो कंडीशन दोनों पे चेक हो रही है मेरे दोस्त, है ना। ये जो कंडीशन है ये कंडीशन बेस्ड हम अपनी सी एस एस लगा रहे हैं, ठीक है, कि भाई साहब जैसे कि ये हुआ तो यहाँ पे एम आई है, ठीक है, तो कंडीशन आई होगी, ठीक है, इंडेक्स की इनिशियल वैल्यू क्या है, ज़ीरो, क्या ज़ीरो और ज़ीरो सेम है, ठीक है, इक्वल है, तो उस पर ये अभी टर्नरी ऑपरेटर देखो तुम्हें पढ़ता होगा ना, ये टर्नरी क्या कर रहा है कि अगर ये चीज़ ट्रू है तो ये चीज़ एग्जीक्यूट हो जाएगी और यहाँ से ये चीज़ रिटर्न हो जाएगी बेसिकली, है ना। ये इतना पार्ट है, यहाँ से ये चीज़ यहाँ रिटर्न होकर इसके अंदर आ जाएगी, सही है। और बेसिकली ये स्ट्रिंग है, ये भी स्ट्रिंग है, तो दोनों आपस में क्या हो जाएगी, ऐड हो जाएंगी, ठीक है। बेसिक क्वेश्चन तुम्हें पढ़ा है, सी एस एस जावास्क्रिप्ट में मैंने पढ़ाया है ना। और ये ग्रे चार सौ है, ये किसके लिए चेक होगा, ये दूसरे बार, ये पहले बटन के लिए हुआ है ना। पहला कौन सा बटन डेटा आएगा, ध्यान सुनना, पहले डेटा के अंदर क्या आएगा दोस्त, टीम से टीम्स क्या तुम्हारा एक एरे है, एरे के अंदर पहला क्या है एम आई है, दूसरा क्या है आर आर है, समझ रहे हो, समझ रहे हो दोस्त, हाँ समझ रहे हो, ठीक है, आर आर या के के आर जो भी है, सही है। तो पहले बटन के लिए रेंडर होगा, पहले बटन के लिए रेंडर क्या होगा, अच्छा इंडेक्स है जीरो, आई की वैल्यू क्योंकि यहाँ पे जीरो है ना, वही पहली बार रेंडर हो रहा है। मैप फंक्शन एक बार चल रहा है ना, फॉर लूप पहली बार चल रहा है, तो जीरो है, ठीक है। दूसरी बारी में क्या जाएगी, दूसरी बारी में ये चीज़ क्या हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी, तो इसका कलर ही हो जाएगा। और जैसे मैं इस पर ऑन क्लिक करूंगा तो तुमने सेट वैल्यूज अलग कर दी है ना, आई मतलब आई जो जिस पे तुम करंट हो उसकी सेट, फॉर एग्जाम्पल वन है, वन पे क्लिक करा तो आई की वैल्यू वन है तो सेट हो जाएगा वन, सही है। तो ये देखो, तो ऐसे हो रहा है दोस्त, इतनी सी चीज़ समझ में आई कि नहीं आई तुम पहले ये बता दो, आगे की चीज़ हल्की है बहुत, है ना, मैं बता रहा हूँ हल्की है, बस ये बताओ ये समझ में आई कि नहीं आई, ये आई कि नहीं आई मेरे दोस्त आपको समझ में, पहले मुझे ये बता दीजिएगा, बस ये बता दीजिएगा मुझे आप समझ में ये आई कि नहीं आई आपको समझ में आ गई समझ में तो आगे बढ़ते, नहीं आई है तो तो भी आगे बढ़ेंगे ना, क्योंकि मुझे लगता है समझ में आ गई होगी, क्योंकि यार तुम लाइव इंटरेक्शन नहीं कर रहे हो, है ना, लाइव इंटरेक्शन कर रहे हो तो, तो और मज़ा आता है ना, फिर मैं और डेप्थ में जाता कि भाई साहब कि तुम्हें ये चीज़ समझ में नहीं आई, आओ मैं समझाता हूँ, है ना, क्या समझ में नहीं आ रहा। तो यही होता है यार फ़ायदा होता है लाइव में पढ़ाने का, कि हाँ भाई तुम्हारा एकदम लाइव डाउट होते हैं, सारी चीज़ मस्त मज़ा आ जाता। तो इतनी चीज़ होप सो तुमको समझ में आ गई होगी दोस्तों, है ना, कि हाँ कैसे मैं ये टॉगल करा के कलर चेंज कर रहा हूँ और सी एस एस लगा रहा हूँ। कौन सी वाली सी एस एस लगा रहा हूँ दोस्त बताओ, कंडीशन है ना, कंडीशन के बेस पे क्या लगा रहा हूँ, सी एस एस लगा रहा हूँ, सही है। तो अगर मैं यहाँ पे जाऊँ, ध्यान से देखना, यहाँ पे जाऊँ, ये मैंने कर दिया, और एक चीज़ करके दिखाता हूँ ना तुम्हें, व्हाट इज़ दिस दोस्त, व्हाट इज़ दिस, तुम्हारा तो कलर वलर कुछ नहीं हुआ है ना, ये क्या हुआ, ये क्या हुआ, क्या हुआ। अब मेरी बात सुनो दोस्त, मेरी बात सुनो, ये पता क्या हुआ होगा, इसने ये रिटर्न करा होगा टेक्स्ट ब्लैक, तो तुम्हें यहाँ पे ना एक स्पेस देना पड़ेगा। स्पेस क्यों देना पड़ेगा, जब तुम ऐड करते हो, बेसिक बेसिक यार बेसिक नॉलेज है, किस चीज़ की होनी चाहिए बेसिक नॉलेज, मैं बताता हूँ ना, मैं बताता हूँ, बट तुम टेंशन क्यों ले रहे हो, अपन है ना, ठीक है आओ। बेसिक नॉलेज क्या है, मैंने क्या let A equals to A equals to code, ठीक है, एक स्ट्रिंग है A equals to code, let B equals to thread, ठीक है, ध्यान से सुनना। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं ए प्लस बी कर दूंगा, code Thread बन गया। बट अगर मैं दोस्त मुझे इसमें थोड़ा सा स्पेस चाहिए है ना, तो देखना मैं ये करूँगा, अब मैं करूँगा A plus B code thread, ठीक है। तो ये बेसिक है ना, तो यहाँ पे तुम्हें एक स्पेस देना पड़ेगा जिससे कि जब वो ऐड हो तो वो अलग अलग क्लासेस ट्रीट हो, अलग अलग क्लासेस ट्रीट हो, वरना ये ऐसे code Thread करके एक ही क्लास बन जाएगी तो वो ट्रीट ही नहीं होगी। एक क्लास क्या होती है भैया हम नहीं जानते हैं ना, पता ये क्या हुआ होगा। <coughs> आओ देखते हैं, खांसी को क्या हो गया भाई मेरी आज, ये तुम्हारा ना कुछ ऐसे जाके चिपक गई होंगी चीज़ें, पिक्सल टेन ये व्हाट इज़ दिस है ना, व्हाट इज़ दिस. तो ऐसे नहीं हो तो उसके लिए तुम्हें यहाँ पे एक स्पेस छोड़ना पड़ेगा, और तुम छोड़ दिया करो ना, आगे पीछे एक स्पेस छोड़ दिया करो जिससे कि टेंशन वाली बात ही ना हो, ठीक है। तो ये भी होप्स आप समझ गए होंगे, बेसिक सी डिटेल थी, ज़्यादा इसमें कुछ था नहीं, बट हाँ हमने बताया आपको, समझ गए होंगे, ठीक है, ठीक है जी। अब वो लाइन वाले फंडे पे आता है ना, लाइन वाला फंडा आता है, ठीक है। तो लाइन कैसे लाऊंगा मैं दोस्त, आओ बताओ लाइन मैं कैसे लाऊंगा बताओ। बहुत ईजी है, ऐसा ज़्यादा कुछ नहीं है। तो लाइन कैसे लाते हैं, एक एच आर से लाइन लाते हैं, ठीक है। एच आर से लाइन आ गई होगी, बिल्कुल आ गई भाई साहब, ये देखो ये लाइन आ गई है ना, ये लाइन आ गई है। बट यहाँ पे एक दिक्कत है, तो दिक्कत तो नहीं है, ये लाइन से चिपकनी चाहिए तभी मज़ा आएगा ना। वो क्यों नहीं चिपक रही, मैं बताता हूँ क्यों नहीं चिपक रही है। हमने यहाँ पे एम दे रखा है ना, तो एम मार्जिन वन, तो वो सब तरफ से चारों साइड से मार्जिन वन ले लेगा। फॉर एग्जांपल मैं सिर्फ मार्जिन राइट राइट दूँ तो कब चिपक जाएगी, गॉट इट, ठीक है। अब ये इसमें थोड़ी सी सी एस एस प्रॉपर्टी लगा लें, थोड़ी सी नहीं, पहले तो मैं एक ही लगाऊंगा ना, और भी लगाएंगे बट हाँ वो बाद में, ठीक है। मैं इसका बॉर्डर ब्लैक दे देता हूँ ना, सही है, इतनी समझ में आ गई दोस्त, ठीक है। अब मज़ा आने वाला है दोस्त, है ना, अब तुम्हारा दिमाग थोड़ा सा चलने वाला है कि यार मैं इसको मतलब कैसे करूँ, ठीक है। तो देखो ध्यान से सुनना, ज़्यादा दिक्कत वाली बात होगी नहीं, ध्यान से सुनना मज़ा आएगा दोस्त, है ना, ध्यान से सुनना मज़ा आएगा। और मज़ा कैसा आएगा मैं बताता हूँ। मुझे क्या चाहिए पहले बताओ, मुझे क्या चाहिए। मुझे ये लाइन जो है, ठीक है, ये इतनी लंबी लाइन जो दिख रही है, इतनी बड़ी, पहली बात तो मुझे विड्थ चाहिए नहीं। अच्छा मैं आप, आपसे पूछता हूँ कितनी विड्थ चाहिए, मैंने कहा जितना बटन का साइज़ है इतनी विड्थ दे दो सर, मुझे कुछ ज़्यादा ना सोचना कुछ समझना, जितना बटन का साइज़ है उतनी विड्थ मुझे आप दे दीजिएगा, बस इतना सा मेरी रिक्वायरमेंट है, ठीक है, इतनी सी मेरी रिक्वायरमेंट है, जितनी तुम्हारी बटन की विड्थ है उतनी दे दो, ठीक है। अब मैं तुमसे पूछता हूँ, अच्छा तुमने ये बोला कि जितनी बटन की विड्थ है उतनी मुझे विड्थ दे दो, ठीक है जी। अब मैं आपसे पूछता हूँ कि अच्छा मैं बटन की विड्थ कैसे निकालूंगा, ठीक है, हाँ बटन की विड्थ कैसे निकालूंगा, तो अब यहीं से चीज़ें शुरू होती है ना दोस्त, यहीं से क्या होती है चीज़ें स्टार्ट होती है। आओ बटन की विड्थ निकालते हैं पहले, है ना। और अब तुम देख सकते हो यहाँ पे क्या था, यहाँ पे तो हमने किसी इंडेक्स इसके और इसके बीच में हमने लगाई है तो हमने डायरेक्ट यूज कर लिया। लेकिन अब किसका सीन है, अब इस बटन और इस बटन की मतलब इस, इस बटन की विड्थ के अकॉर्डिंग हमें इस बटन की विड्थ लगानी है, तो हमें किसी तो थर्ड पार्टी का हेल्प लेनी पड़ेगी ना, और जो कि हमारा हो गया फंक्शन होगा, ठीक है। और फंक्शन का नाम क्या ले लूँगा मैं, आ, टोगल, टोगल जो भी है भाई, है ना, टोगल, टोगल बटन ले लिया, ठीक है, मतलब बटन का टोगल कर रहा है, ठीक है, ऐसा कुछ ले लिया, ठीक है। और यहाँ पे मैं सेट इंडेक्स को अब यहाँ नहीं कराऊंगा, इसको पहले तो मैं फॉर्मेट कर लेता हूँ, फॉर्मेट ऐसे होगा नहीं, टोगल बटन, ठीक है, और इसके अंदर आई पास कर देंगे, यहाँ पे तुम्हें आई रिसीव हो जाएगा और यहाँ पे तुम सेट कर दो, है ना, बेसिक सी चीज़ है ना, बेसिक सी चीज़ है, ठीक है। ये हमारा ऑन क्लिक है तो घबराना नहीं है कि ऐसा हो गया, मैंने फॉर्मेट किया है इसको, है ना, थोड़ा सा तो ऐसा हो गया, ठीक है। तो ऑन क्लिक पे वही टॉगल कराया है और ये, ठीक है। अब मुझे बटन निकालना है दोस्त, बताओ, पहले तो बटन निकालना पड़ेगा, फिर बटन के बाद उसकी विड्थ निकालेंगे ना। पहले बटन, बटन कैसे निकालूं बताओ। <coughs> यहाँ पे तुम्हें एक इवेंट मिलता है, ठीक है, साथ ही साथ इवेंट डॉट टारगेट पास कर दो तो कोई दिक्कत तो होप से होनी नहीं चाहिए, ठीक है। इवेंट डॉट टारगेट पास कर दो, सही है, बेसिक सी चीज़ है दोस्तों ना, बेसिक सी चीज़ है। अब यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं बटन ही लिख देता हूँ ना, बटन ही लिख देता हूँ और लोग कराओ बटन में क्या आ रहा होगा, आओ कराते हैं ना भाई, ठीक है। एरर आ रहे हैं, इसको छोड़ दो, है ना, ये इतने सारे एरर क्या आ रहे हैं, इन सब पे ध्यान नहीं देना दोस्त, है ना, इन सबको जस्ट भूल जाओ। मैंने इस पर क्लिक किया तो तुम्हें बटन मिल गया, ये इवेंट डॉट टारगेट है ना, बेसिक सी है ना, ये कब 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 पढ़ लेता है हमने, ठीक है, बहुत बेसिक सी चीज़ है। तो ये तुम्हें ये मिल गया। अब इसकी तुम्हें क्या निकालनी है, विड्थ निकालनी है। देखो सारी चीज़ समझ में आएंगी तुम्हें, इसकी विड्थ निकालनी है। जब विड्थ कैसे निकालूंगा मैं, तो अब हमारे पास कुछ चीज़ होती है ना, क्या चीज़ होती है, लेट ये बटन है, अब इसकी बटन की विड्थ निकलेगी, मैं तुम्हें ऐसा लॉक करके ही दिखाता हूँ डायरेक्ट। बटन डॉट, ध्यान दो ना, बटन डॉट एक होता है हमारे पास ऑफसेट विड्थ, ठीक है, दिख रहा है तुम्हें, दिख रहा है, ये हमारी विड्थ आ गई। किसकी विड्थ आई दोस्त, ये बटन की विड्थ है ना, बटन जिस पे तुम क्लिक कर रहे हो, फॉर एग्जांपल मैं एम आई पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये एम आई की विड्थ है, इस पे क्लिक कर रहा हूँ के के आर की, तो ये के के आर की विड्थ है, सही है। तो ये हमारे पास क्या होता है, एक ये, ये क्या बटन एक ऑब्जेक्ट होगा ना, डॉट हमने सेट विड्थ करके निकाल ली है, ठीक है। अगर तुम ये सर्च करोगे, ऑफसेट विड्थ करके तुम देखना यहाँ पे ना रीड ओनली प्रॉपर्टी होती है, थोड़ा सा पढ़ो कि क्या है एक read only property, return the layout width of an element as an integer, है ना। मतलब कि तुम किसी भी चीज़ का अगर विड्थ निकाल रहे हो तो मतलब इसका यूज़ कर लो, है ना, ऑफसेट विड्थ करके, ठीक है, सही है समझ में। ये अब तुम ये बोलोगे यार ये कहाँ से आ गए, तो मुझे पता ही नहीं था। हाँ दोस्त तुम्हें नहीं पता था, मुझे पता है तुम्हें नहीं पता था। तुम्हें क्या पता था कि मुझे विड्थ निकालनी है, है ना। मैंने तुम्हें क्या बताया कि एक मेरे पास ये होता है, एक मेथड होता है ऑफसेट, है ना, विड्थ करके, इससे तुम क्या निकालते हो, विड्थ निकालते हो। अब पता चल गया, ठीक है, ये, ये हो गया। अब मैं इसको कर लेता हूँ, डिस्ट्रक्चर कर लेता हूँ। सपोज करो लेट ऑफसेट विड्थ करके, क्योंकि मैं इसका यूज़ करने वाला हूँ, ठीक है, ठीक है। ये विड्थ आ गई तुम्हारी इसके अंदर, सिंपल सी चीज़ है, विड्थ आ चुकी है दोस्त, विड्थ आ चुकी है। अब तुम्हें क्या सेट करनी है, अब तुम्हें इसकी विड्थ सेट करनी है, ठीक है। अब तुम्हारे माइंड में ये आना चाहिए कि मैं अब ये एच आर को कैसे एक्सेस करूँ, है ना, एच आर को कैसे एक्सेस करूँ, आना चाहिए ना दोस्त, बताओ, आना तो चाहिए मेरे दोस्त, आना तो चाहिए या नहीं आना चाहिए, आना चाहिए, है ना। एच आर को मैं कैसे एक्सेस करूँ, ठीक है। अब मैं तुम्हारे सामने एक चीज़ यूज़ करूँगा, फॉर एग्जाम्पल लेट, ये तो वेरिएबल है, वेरिएबल का नाम लिख लूँगा ना, लाइन टैब लाइन रेफ, ठीक है, यूज़ रेफरेंस, ठीक है। अब देखो ये सारी चीज़ें ना मैं पढ़ा चुका हूँ तुमको, है ना। पहली बात तो ये मेरे दोस्त, ये सारी चीज़ें मैं तुमको पढ़ा चुका हूँ। यूज़ रेफ हुक कौन सा होता है ना, <coughs> पढ़ा चुका हूँ ना, तुम्हें पता है जब मैंने फॉर्म पढ़ाया था, हाँ पढ़ा चुका हूँ। तो यूज़ रेफरेंस में पहले तुम देखो मुझे मिल क्या रहा है, ठीक है। देखो सारी चीज़ें डिटेल में पढ़ेंगे, और ये डिटेल में कब नहीं पढ़ेंगे, जब हम अपना प्रोजेक्ट बना रहे होंगे बड़े बड़े, सही है, क्योंकि अभी तो हमारा क्या है शुरुआत है, तो एक एक चीज़ पढ़ रहे हैं सही से, तो वही चीज़ है, ठीक है। तो देखो तुम्हें क्या मिला है, करंट मिल रहा है, एक चीज़ इसके अंदर एक ऑब्जेक्ट होता है करंट करके, है ना, डॉट करंट करके, ठीक है, जो कि वो अभी क्या है अनडिफाइन है ना, अनडिफाइन है, ठीक है। क्या है यहाँ पे देखो, एरर को भूल जाओ, अनडिफाइन है, ठीक है। इस अनडिफाइन को अगर मैं यहाँ पे इसके तो अंदर कुछ वैल्यू भी दे सकते हो, ऐसा कुछ करके दे दिया, ठीक है, वो तो डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है, खैर अरे भाई मत कर। हाँ देखो ये आ गया, पहले ये हटाता हूँ यूनिक की, कहाँ कहाँ आ रहा है ये एरर मुझे बताओ तुम, ये बटन पे आ रहा है ना, तो एक की दे दो इसको, एक काम करो आई हटा। अब ये कहाँ की दिन मैच डिटेल्स, कहाँ है मैच डिटेल, ठीक है, मैप कहाँ लगा रहा हूँ, यहाँ लगा रहा हूँ मैप, जस्ट मैं एक आई ले लेता हूँ, ठीक है, और इसको की प्रोवाइड कर देते हैं, सही है। तुम भी आ जाओ भाई, आई दे दिया, की दे दी। अब कितना एरर हटे, कितने नहीं हटे, ये ये आ रहा है ना। Validate DOM nesting this don't appear this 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 ये यहाँ आ रहा है ये। ठीक है, अगर मैं इसको एच वन ले लूँ, कितना हटा? <laughs> एच वन अरे डिव ले लेते हैं। अब भी दिखाओगे क्या एरर? अब भी कह रहे हैं, अब भी दिखाएंगे भाई। Validate DOM nesting can't appear as a decent P. मैंने तो डिव लिख दिया भाई। ठीक है, हो गया सही। हाँ मतलब ये बोल रहा होगा कि वो तुम पेरेंट मतलब पैराग्राफ टैग ले रखा है, और पैराग्राफ क्या होता है, एकदम छोटी सी एंटिटी होती है ना, मतलब छोटा सा टैग मानते हैं, और एच वन हमारा बड़ा बड़ा टैग होता है, तो बस वही दिक्कत दे रहा था और कुछ नहीं है। ठीक है, एरर हटा दिए हमने सारे। तो देखो अब ये इसके अंदर मेरी ये चीज़ आ रही है, ठीक है, इसके अंदर ये चीज़ आ रही है। वापस से यहाँ पे आते हैं, ठीक है, तो हमें देखो करंट के अंदर क्या मिलेगा। अब ये मेरा तो करंट एक ऑब्जेक्ट मिलेगा, ठीक है, तो यहाँ जो तुम डिफॉल्ट वैल्यू दे रहे हो वो दे दो, ठीक है, यहाँ डिफॉल्ट वैल्यू दे रहे हो वो दे रहे हो, ठीक है, सिंपल सी चीज़ है। अब मेरे दोस्त ध्यान सुनो, ध्यान सुनो, अब मैं इसके अंदर रेफरेंस दूंगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं एच आर है, अब एक एट्रीब्यूट होता है मेरे पास रेफ करके, ठीक है, एक एट्रीब्यूट होता है रेफ करके, तो यहाँ पे आप वो रेफरेंस पास कर दो, कर दो। मैंने कहा टैब लाइन रेफ, तो अब देखो मेरे करंट के अंदर क्या मिलेगा, अनडिफाइन मिल रहा है, ठीक है, करंट के अंदर कहाँ है, अनडिफाइन मिल रहा है अभी भी, मैंने सही पास किया है ना, हाँ। <coughs> ठीक है, अब तो कुछ मिलेगा ही नहीं। क्या मिला, ये मिला, ये मिला, ठीक है। अब तुम बोलोगे यार अनडिफाइन क्यों मिल रहा था, है ना, अनडिफाइन क्यों मिल रहा है, तो क्यों मिल रहा है, तो ये पूरा फंक्शन चलेगा यहाँ पे, तो अभी तो अनडिफाइन ही है समथिंग, है ना, फिर यहाँ पे जाके वो रेफरेंस ये है तो वो वाला चीज़ है, है ना, और मेरा क्लिक पे किया तो ये सारी चीज़ें रीड हो चुकी हैं, इस पर क्लिक करूँगा तो अब अनडिफाइन नहीं मिल रहा है। ऑब्वियसली क्यों नहीं मिल रहा है, क्योंकि वो सारी रेंडरिंग हो चुकी है, तो अब अनडिफाइन से हटके तुमने ये चीज़ असाइन कर दी है, तो यही रीज़न है, ठीक है। तो करंट हमें मिल चुका है दोस्त। अब करंट में देखो क्या है, करंट में ये तुम्हारा बॉर्डर है, बॉर्डर है, ये बॉर्डर है दोस्त, बॉर्डर है, ठीक है। अब तुमने ये एक्सेस कर लिया बॉर्डर, ठीक है, करंट करके ये, अगर मैं तुम्हें और डिटेल में दिखाऊं, वेयर इज, कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, डॉट करंट, ठीक है, आओ ये देखो तुम्हें बॉर्डर मिल गया। अब तुम्हें इसकी विड्थ सेट करनी है, कैसे सेट करोगे विड्थ, अब देखो पता चल गया तुम्हें, बस पता, तुम, तुम बहुत क्लोज हो मेरे दोस्त, बहुत क्लोज हो, मैं बताता हूँ। टैब लाइन डॉट करंट, ठीक है, ये हमें क्या मिल गया होगा, ये मिल, मतलब वो तुम्हारा एच आर मिल गया होगा। उसके अंदर तुम्हें स्टाइल सेट करना है, एस टी वाई एल ई, और स्टाइल में कौन सी प्रॉपर्टी सेट करनी है, विड्थ सेट करनी है, और कितनी विड्थ सेट करनी है, जितनी ऑफसेट की है, ठीक है।
चलें चलें जी, ये तो हो ही नहीं रहा, ये तो हो ही नहीं रहा, ऑब्वियसली नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि एक इंटीजर वैल्यू है, इसके आगे तुम्हें पिक्सल समथिंग देना पड़ेगा, है ना, पिक्सल तो देना पड़ेगा। लेट्स सी, ठीक है, सही है। तुम ये बताओ मुझे, इसको छोड़ दो कि ये क्या हो रहा है ना, ये दिक्कत आएगी ना, ये दिक्कत क्यों आ रही है, सबको सोल्व करेंगे, सबको सोल्व करेंगे, टेंशन नहीं लेना। मैंने इस पर क्लिक किया, विड्थ सेट हुई कि नहीं हुई पहले ये बताओ मुझे। इस पर क्लिक किया, विड्थ सेट हुई, अब तुम बोलोगे तो इधर आ रही है, ये उधर क्यों नहीं आ रही है, उधर भी लाऊंगा, टेंशन मत लो। विड्थ सेट हुई कि नहीं हुई बताओ, विड्थ सेट हुई कि नहीं हुई? हो गई विड्थ सेट, एम आई पे आ गया, इस पे आ, और ये वो भी हो रहा है तुम्हारा ऐसा करके, ठीक है, ये इधर भी आ गया और इधर भी आ गया, ठीक है। अब ये इधर क्यों नहीं आ रहा है ना, इधर क्यों नहीं आ रहा मैं बताता हूँ। जैसे तुमने ऑफसेट विड्थ निकाला है, वैसे ही मेरे पास एक प्रॉपर्टी होती है ऑफसेट लेफ्ट करके, है ना, ऑफसेट लेफ्ट करके, ठीक है। तो मैं अगर आपको दिखाऊं मेरे दोस्त, लोग करके ऑफसेट लेफ्ट, ठीक है, आओ, सही है। मुझे तो ऐसा लग रहा है यार इस वीडियो में सिर्फ यही फीचर हो पाएगा, बट कोई बात नहीं, कर कर, कर लेंगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एम आई पे क्लिक किया, ऑफसेट लेफ्ट क्या बताता है, लेफ्ट में कितना तुम्हारे पास उसकी मतलब स्पेस है ना, और ये पिक्सल्स में आता है, मतलब पिक्स इंटीजर वैल्यू है, इसको तुम पिक्सल में बोल सकते हो, ठीक है। <coughs> मैंने के के आर पे क्लिक किया, अब देखो लेफ्ट में कितना स्पेस है, दिख नहीं रहा तुम्हें लेफ्ट में कितना है। अब ऑब्वियसली ये है, बट ये के के आर के लेफ्ट में इतना है, ध्यान सुनो, के के आर के लेफ्ट में इतना है, ठीक है। अगर मैंने एम आई के इस पे किया तो जीरो है, क्योंकि एकदम चिपका पड़ा है, एकदम चिपका पड़ा है ना। फॉर एग्जाम्पल मैं एम आई को इधर कर दूँ, है ना, बताता हूँ देखो, बता, टेंशन क्यों ले रहे हो दोस्त। एम वाई, ठीक है, एम एक्स, ठीक है, तो मैं यहाँ पे एम एक्स देता हूँ, ठीक है दोस्त, दोनों तरफ आ गया, ठीक है। इसको करते हैं, चार आ गया, चार आ गया दोस्त, चार आ गया। अगर तुम इसके ऊपर होवर करोगे तुम्हें दिखाएगा ये जीरो पॉइंट फाइव, चार पिक्सल दिखा रहा है, चार पिक्सल दिखा रहा है, सारी चीज़ का लॉजिक है दोस्त, चार पिक्सल दिखा रहा है, देखो चार आ गया, ठीक है दोस्त, हाँ ठीक है। अब मैं इसको वही कर देता हूँ, है ना, जो था, ठीक है। अब देखो जीरो दिखाएगा, कुछ है ही नहीं साइड में, कुछ है ही नहीं, है ना। और इसके एक सौ तीन है ना, एक सौ तीन है। समझ में आ रहा है कि नहीं दोस्त, आ रहा है, पहले ये बता दो मुझे, ठीक है। अब मुझे इसको इधर खिसकाना है, ठीक है। तो अब पता चल गया, पता चल गया तुमको क्या करना है। अब ये जो तुमने सेलेक्ट किया है, इस पर तुम्हें एक प्रॉपर्टी और अप्लाई करनी है मेरे दोस्त, एक प्रॉपर्टी और अप्लाई करनी है बस, कि जो मेरी लाइन है, ध्यान सुना, जो मेरी लाइन है वो लेफ्ट से खिसक जाए। देखो अगर जीरो है तो खिस, कितनी खिसकेगी, कुछ नहीं खिसका, लेकिन अगर कुछ है तो खिसक जाए, है ना। तो ऑब्वियसली देखो मुझे इसको यहाँ पे खिसकाना है ना, इसको यहाँ पे खिसकाना है, और कितना खिसकाना है, इतना खिसकाना है। तो मैं सेम चीज़ बोलूँगा और यहाँ पे विड्थ की जगह लेफ्ट कर दूंगा, ठीक है, विड्थ की जगह लेफ्ट कर दूंगा, और यहाँ पे विड्थ ऑफसेट विड्थ की जगह अगेन लेफ़्ट कर दूँगा, ठीक है। लेकिन ये अभी भी नहीं चलेगा, ऑब्वियस सी बात है, अभी क्यों नहीं चलेगा अभी मैं बताऊँगा। अभी भी नहीं चल रहा ना, अभी भी नहीं चल रहा, क्यों नहीं चल रहा? अब देखो ये बेसिक तुम्हारी सी एस एस की नॉलेज है ना, हमने सी एस एस पढ़ी थी कि अगर मेरे भाई तुम्हें लेफ़्ट राइट, ठीक है, टॉप बॉटम का एक्सेस चाहिए किसी भी पर्टिकुलर एलिमेंट पे, है ना, मतलब किसी भी पर्टिकुलर एलिमेंट पे अगर तुम्हें ये सारी प्रॉपर्टी लगानी है चारों, तो तुम्हें पहले उसकी जो पोजीशन है उसको चेंज करना पड़ेगा। और पोजीशन कौन कौन सी है हमारे पास, रिलेटिव है, ठीक है, सिक्स मतलब रिलेटिव है, ठीक है, और कौन सी पोजीशन है दोस्त, एब्सोल्यूट है, ठीक है, स्टैटिक है, स्टैटिक और स्टिकी, स्टिकी की स्पेलिंग यही होती है ना, देख लो, ठीक है, ये पोजीशन है। तो अगर तुम इनमें से कोई सी भी अप्लाई कर दोगे तो तुम्हें इन चीज़ का एक्सेस मिल जाएगा। अभी क्या एक्सेस है, अभी इसके पास एक्सेस नहीं है, तो तुम्हें क्या करना पड़ेगा, ये जो एच आर दे रखा है इसके अंदर मैं रिलेटिव का एक्सेस दे दूंगा। <laughs> हो गया काम, हो गया दोस्त। कैसे हुआ ये, रिलेटिव का एक्सेस दे दिया ना, तो अब ये वाली प्रॉपर्टी अप्लाई होने लगी। अब ये मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है <laughs> दोस्त ये बताओ, बड़ा लग रहा है, लेकिन ये थोड़ा झटके के साथ जा रहा है ना, थोड़ा झटका झटका जर्क जर्क दिख रहा है तुम्हें। इसको जर्क को हटाने के लिए तुम ड्यूरेशन दे दो, वही ट्रांजिशन दे रहे हैं, है ना, देखो ट्रांजिशन ड्यूरेशन इतने सेकंड में हो जाए समथिंग, स्यूं स्यूं, ठीक है, बना लिया फीचर हमने दोस्त, ताली बजा दो एक बार अपने लिए, ठीक है, ये बन गया फीचर। अब यहाँ पे थोड़ा देखो प्यार से हो रहा है ना, तो तुम प्यार से करा सकते हो, है ना, तुम काहे गुस्सा हो इनसे, तुम दे दो सात सौ दे दो, क्या दिक्कत है ना, घर की तो है बात, ये लोग आराम के साथ आएगा, आराम के साथ, ठीक है, ठीक है, इतनी भी यारी नहीं करनी, <coughs> ठीक है, ये भी ज़्यादा हो रहा भाई, तीन सौ की रेंज में है क्या कुछ, तीन सौ है, पाँच सौ, तीन सौ बहुत है भाई फिर तो, है ना, ये सही है, सही है। देखो कलर भी चेंज हो रहा है और तुम्हारा ये भी हो गया। अब ये पूरा लंबा प्रोसीजर है। अब इसके अंदर एक और कमी है दोस्त, एक, एक और कमी, लास्ट कमी है ना, तो ये चीज़ समझ में आई कि नहीं आई दोस्त, मेरे दोस्त ये बताओ आप, ये चीज़ समझ में आई कि देखो कमी दिख गई तुम्हें, अब कमी तो अब कमी सही हो जाएगी, ठीक है। तो ये देखो एक बार और देख लो, मैं बताता हूँ। यहाँ पे हमने रेफरेंस लिया है क्योंकि हमें इस पर क्या अप्लाई करनी है, विड्थ अप्लाई करनी है कस्टम, ठीक है, और हम ये चीज़ कर सकते हैं इसके साथ, है ना। इसके बारे में अगर तुम्हें थोड़ी सी और डिटेल चाहिए तो मेरे दोस्त तुम फॉर्म वाली वीडियो देख सकते हो, यूज़ रेफ, बेसिकली रेफरेंस दे दिया कि ओ वो तुमने, मैं बताया तो था तुम्हें ना वहाँ पे कि ऐसा तो पता है ना तुम्हें, document dot get element by I D, तो तुम्हें पूरी वो एक एलिमेंट मिल जाता था। तो सेम चीज़ है, समथिंग वैसा ही है कि हाँ तुम ये जिसमें पास करोगे उस चीज़ का तुम्हें रेफरेंस मिल जाएगा, मिल चुका है करंट।
और स्टाइल करंट मतलब वो पर्टिकुलर तुम्हारा एलिमेंट, स्टाइल डॉट विड्थ करके तुम पूरी चीज़ें खेल सकते हो, सही है। और हमने ये ऑफसेट, क्योंकि यहाँ पे इंटीजर वैल्यू मिल रही थी, लेकिन हमें इंटीजर में तो हम कुछ विड्थ विड्थ देते नहीं, उसको हमें पिक्सल में करना तो प्लस पिक्सल कर लो, ठीक है। तो 45 प्लस पिक्सल करोगे। अब ये देखो, ये तुम ये मत बोलना ये स्ट्रिंग है, ये तुम्हारा क्या है दोस्त, नंबर है, तो ये स्ट्रिंग नंबर ऐड हो गया, ठीक है। यार क्वेश्चन बताया मैंने तुमको, है ना, कैसे कन्वर्जन हो रहा है, क्या चीज़ होती है, तो वही चीज़ है ना, ऑब्वियसली वो चीज़ तो तुम अब पढ़ोगे नहीं, बट हाँ ऐसा हो जाता है ना। सही है जी, ये चीज़ समझ में आ गई। अब हमें क्या करना है, हमें ये वाली प्रॉब्लम सोल्व करनी है। जैसे कौन सी प्रॉब्लम सोल्व करनी है कि अगर मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है, तो ये क्या आ रहा है दोस्त, तुम दिक्कत देख सकते हो तुम्हारे सामने, मतलब लाइन शुरू में ऐसे ही आएगी क्या कोई, है? ये तो कोई बात नहीं होती भाई साहब, भाई साहब ये कोई बात नहीं है, देखो तुम्हारी ये गलत बात है। अगर मैं अब क्लिक कर रहा हूँ तो फिर चलने लगी तुम्हारी लाइनें। तो अब हमें इसकी लाइन ये सुधारनी पड़ेगी। ये बहुत ईजी है सुधारना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, सुधर जाएगी, टेंशन लेने वाली कोई बात ही नहीं है, ठीक है। कैसे होगी मैं बताता हूँ दोस्त, है ना, कैसे होगी मैं बताता हूँ। तुम पहले तो देखो ये फर्स्ट रेंडर पे हो रहा है ना, फर्स्ट तुम यहाँ पे क्लिक करोगे ये फर्स्ट रेंडर पे हो रहा है ना, जैसे ही खुला तभी हो रहा है, तो तभी कुछ दिक्कत है। तो मुझे कहीं ना कहीं यूज़ इफेक्ट का तो हुक लगेगा, है ना, यूज़ इफेक्ट हुक तो लगेगा ही लगेगा, ठीक है। लगा लेंगे जी, लगा लेंगे, क्या दिक्कत है। अब देखो जिसको यूज़ इफेक्ट की नॉलेज नहीं है यार, तुम यार मतलब यूज़ इफेक्ट तो देखो ना भाई, ऐ-, ऐसा करोगे तुम मेरे साथ, यूज़ इफेक्ट देखना पड़ेगा तुमको दोस्त, सही है। <coughs> अच्छा ठीक है, यूज़ इफेक्ट हमें हुक चाहिए, सही है। अब जब हमको यूज़ इफेक्ट हुक चाहिए तो यूज़ इफेक्ट बेसिकली हमने इसलिए लिया है कि मैं इस पर क्लिक करूं तो ये कुछ तो होना चाहिए, पहली बारी में कुछ तो यहाँ पे डिस्प्ले होना चाहिए। डिस्प्ले बेसिकली डिस्प्ले नहीं कि जैसी अब ये देखो डिपेंडेंसी यार, देखो खाली पड़ा है, यानी फर्स्ट रेंडर पे ना, फर्स्ट रेंडर पे समथिंग होना चाहिए टास्क, जो इसके अंदर लिखेंगे वो हो जाएगा, ठीक है जी। क्या लिखेंगे ये बताता हूँ मैं, क्या लिखेंगे ये बताता हूँ, तो ध्यान से सुनना। कुछ नहीं लिखेंगे, फंक्शन को कॉल कराएंगे, कैसे कराएंगे वो मैं बताऊंगा। अब हम एक और रेफरेंस बनाएंगे, ठीक है। अब मुझे क्या चाहिए दोस्त, जैसे ही मेरा फर्स्ट रेंडर हो, जैसे ध्यान सुनना, जैसे मेरा फर्स्ट रेंडर हो, मेरे पास इस जीरो इंडेक्स का बटन है, इसकी विड्थ आ जाए। ध्यान से सुनना, देखो जो मैं बोल रहा हूँ उसको समझ लेना, सारी बात समझ में आ जाएगी। जैसे रेंडर हो, ये जो जीरो इंडेक्स का बटन है, ध्यान से सुनना दोस्त, ये जो जीरो इंडेक्स का बटन है इसकी विड्थ आ जाए। अच्छा, जीरो इंडेक्स का बटन है, इसकी विड्थ आ जाए, और विड्थ आने के लिए तो मुझे समथिंग पहले रेफरेंस लेना पड़ेगा, हाँ ठीक है। अच्छा, विड्थ आने के लिए तो आपने तो ये पास कर दिया था ना टारगेट टॉगल बटन पे, मैंने कहा ये बटन के क्लिक करने पे पास कर रहा हूँ दोस्त, मुझे फर्स्ट एंटर पे चाहिए, <coughs> ठीक है। तो मैंने एक और बना लिया ना, टैब लाइन करके नहीं बनाया, बी टी एन रेफ करके बना लिया, ठीक है, बी टी एन रेफ करके बना लिया। और कैसे चाहिए जैसी, और रेफरेंस पहले यहाँ पे दे देता हूँ ना, दोनों को कनेक्ट करने के लिए बी टी एन रेफ, ठीक है। और जैसे ही मेरा ये होगा स्टार्ट, दोस्त ध्यान देना, जैसे ही ये चीज़ स्टार्ट होगी तो तुम्हें रेफरेंस मिल जाएगा इसका, किसका, इसका रेफरेंस मिल गया। अब क्या करो, फंक्शन को कॉल कर दो, टोगल बटन को कॉल कर दो, किसके साथ, बटन, बटन निकालना है, और बटन कहाँ से निकलेगा, बटन रेफ, और इसके अंदर क्या होगा, करंट, करंट के बटन आ जाता है, ठीक है, बटन रेफ डॉट करंट लगाना पड़ता है, तो तुम्हें वो पर्टिकुलर बटन मिल जाएगा। और इंडेक्स कौन सा चाहिए तुम्हें, इंडेक्स जीरो चाहिए, क्योंकि देखो बटन टोगल बटन है, ये तुम्हें से दो चीज़ एक्सपेक्ट कर रहा है ना, एक तो टोगल बटन एक्सपेक्ट कर रहा है, ठीक है, और आई एक्सपेक्ट कर रहा है, ठीक है, क्योंकि आई को तुम्हें चेंज करना है समथिंग ऐसा, सही है, और टोगल बटन में ये चीज़। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक दिक्कत आई, ऑब्वियसली मुझे पता था, ठीक है, ये दिक्कत आई, ध्यान से देखना दोस्त, ये दिक्कत आई। अब मैं पहली वाली लाइन रिपीट करता हूँ, मैंने क्या लाइन रिपीट करी अपनी, कि मैंने बोला था आपसे कि मुझे फर्स्ट इंडेक्स की वैल्यू चाहिए, ये इंडेक्स की वैल्यू चाहिए, ये, ये, ये वाले इंडेक्स की, ठीक है, ये इंडेक्स की वैल्यू जीरो इंडेक्स चाहिए। यहाँ पे क्या होगा दोस्त, ध्यान से सुनना, है ना, अगेन ध्यान से सुनना, सारी चीज़ समझ में आएंगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये मैप फंक्शन चला, कितनी बार चलेगा, ये दो बार चलेगा, लूप चलेगा, ठीक है, दो बार चलेगा। अब पहली बार चलेगा तो पहली बारी में, अ, रेफ के अंदर कौन सा, पहले बटन का रेफरेंस, ये बटन फोर क्यों लगा हुआ है, पहले बटन का रेफरेंस सेट हो जाएगा, और जैसे ही दूसरी बारी चलेगा तो दूसरे बटन का रेफरेंस सेट हो जाएगा। तो फाइनली किसका रेफरेंस सेट हुआ, दूसरे बटन का। दूसरा बटन कौन है, के के आर वाला। और जब के के आर वाला बटन है फिर use effect तुम्हारा कॉल होगा। अभी तुम्हें मैंने वैसे लाइफ साइकिल नहीं पढ़ाई है, लाइफ साइकिल क्या होती है कि कौन सा फंक्शन पहले कॉल हो रहा है, क्या बाद में हो रहा है, वो अभी मैंने आपको नहीं पढ़ाया, वो बात की बात है, वो हम पढ़ा देंगे, उसकी टेंशन नहीं है। बट आप ये समझो कि तुम्हारे जो बटन है वो दो बार होंगे नहीं होंगे कॉल, ये बताओ, दो बार चले। पहली बार जब चला तो रेफरेंस सेट हुआ फर्स्ट वाले बटन का, और दूसरी बार जब चला तो रेफरेंस सेट हुआ दूसरे वाले बटन का। तो मुझे पहले वाले बटन का ही रेफरेंस सेट करना है, मुझे दूसरे वाले का रेफरेंस सेट नहीं करना। तो मैं कैसे करूँगा, टर्नरी ऑपरेटर कैसे लगाऊंगा, अगर तुम्हारा i equals to equals to zero है, है ना, ये जो आई है equals to equals to zero है, मतलब पहला वाला इंडेक्स, ठीक है, तो टर्नरी ऑपरेटर लगा दूंगा मैं। तो फिर तुम सेट कर दो, तुम्हारा कौन सा नाम क्या था हमारा, बटन रेफ, ठीक है, और अगर नहीं है तो कुछ सेट मत करना, नल कर दो, ठीक है, हो गया, ये चीज़ करें। अब हमने फर्स्ट वाले बटन का रेफरेंस सेट किया है दोस्त, मतलब बेसिकली तुम समझ रहे हो ना, रेफरेंस सेट किया है। इफ आई तुम्हारा ये जो आई है इसकी वैल्यू जीरो है, यानी पहला इंडेक्स है ना, कंफर्मेशन मांग रहे हैं, तो बटन का रेफरेंस सेट कर देना, ठीक है। और ये एक बार सेट हो गया, अब चेंज इसको किसी ने करा ही नहीं है ना। अगर तुम यहाँ पे बी टी एन रेफ द्वारा लिख दो तो ये देखो ऑब्वियसली हो जाएगा। ये कैसे होगा बताना, पहले बार चले, दो, ध्यान से सुनना दोस्त, पहली बार चलेगा, अच्छा ये कंडीशन ट्रू हो गई, ध्यान सुनना, ये कंडीशन ट्रू हो गई तो पहली बारी में इस चीज सेट हो गई। फिर दोबारा चला, अच्छा दोबारा में क्या होगा, यहाँ पे वन होगा और यहाँ पे जीरो होगा, नहीं तो अनइक्वल है तो ये चीज़ सेट होगी, मतलब उसको ओवर राइड कर दिया। तो हमें ओवर राइड नहीं कराना है। अब देखो ये लिखोगे ना, ये चीज़ चलेगी नहीं, है ना, ये चीज़ चलेगी नहीं, एरर आ जाएगा। देखो एरर क्या आएगा।
ठीक है, बटन इज़ नॉट डिफाइन वाला एरर नहीं है, ठीक है। ये देखो ये है function component can not have string refs, ठीक है। String refs we recommended using use ref instead, मतलब ये बता रहे हैं कि तुम ऐसा स्ट्रिंग समथिंग कुछ नहीं कर सकते दोस्त, है ना, स्ट्रिंग समथिंग कुछ नहीं कर सकते क्योंकि रेफरेंस में तुम स्ट्रिंग दे रहे हो ना, तो स्ट्रिंग क्या दे रहे हो भाई, तुम्हें कुछ एक्चुअल चीज़ देनी पड़ेगी, तभी तो हमारे पास नल है, नल दे दो, नल दे दो, ठीक है, नल कुछ नहीं है, ठीक है। ये जो ये बटन रेफ है ना, ये स्ट्रिंग नहीं है ना, ये रेफरेंस है, ये रेफरेंस लिया है तुमने प्रॉपर, और तुम रेफरेंस में स्ट्रिंग सेट नहीं कर सकते, बेसिकली ये मतलब है ना। कुछ रेफरेंस सेट करोगे तो वो रेफरेंस ये है जो कि तुमने कहाँ से लिया है, यूज़ रेफ से लिया है, तुम स्ट्रिंग सेट नहीं कर सकते, बाकी नल सेट कर दो तो मतलब जो दूसरे बटन में होगा उसके केस में नल सेट हो जाएगा और हमारा ये चीज़ यही सेट रहेगा। सही है जी, सही है जी, बड़ा चल रहा है, बड़ा चल रहा है। functionality बना ली है दोस्तों, functionality बना ली है। अगर तुम यहाँ पे आओगे, ये देखो मस्त चल रहा है, मस्त चल रहा है तुम्हारे डब्बे, मस्त चल रहा है, सही है जी। अब क्या बोलते हैं भाई, बताओ जीत जाएगी नहीं जीत जाएगी, बताओ भाई जीत जाएगी नहीं जीत जाएगी। तुम्हारा सूर्य कुमार सब आउट हो गया, टीम डेविड मार सकता है, कोटसी पीयूष चावला अब कुछ ना है भाई, ये ना जीत पाएंगे। बताना तुम जीतेगी नहीं जीतेगी, है ना। वैसे तुम पता नहीं कब ये, ये हम नेक्स्ट लेक्चर में बनाने वाले हैं दोस्त, बाय द वे ये चीज़ हम नेक्स्ट लेक्चर में बनाने वाले हैं, आर आर के पॉइंट्स टेबल बेसिकली है ना, ये हम नेक्स्ट लेक्चर में बनाने वाले हैं। तुम अब बताओ मैं तुमको ये बनवाऊँ या नहीं बनवाऊँ अभी, क्योंकि इसमें यार इतना मतलब हम पता है मुझे यार, मैं बहुत धीरे धीरे पढ़ा रहा हूँ ना, मतलब बहुत ज़्यादा स्लो। तुम, तुम्हें मतलब कैसा लग रहा है यार, मतलब मुझे तो सही लग रहा है, मुझे कोई देखो इतनी दिक्कत वाली बात नहीं है ना, मुझे मतलब सही है, मैं एकदम चिल लौंडा हूँ, आराम के साथ पढ़ाएंगे यार, बहुत चीज़ें हैं ना पढ़ाने के लिए, जल्दी जल्दी क्या पढ़ाएँ, ठीक है। कोई पढ़ेगा तो उसको देखो कुछ तो मिलेगा ना, नॉलेज अच्छी खासी मिलेगी, लेकिन नहीं पढ़ेगा तो उसको भी वो तो कहीं से कहीं से ले ही लेगा, तो दिक्कत वाली बात नहीं है, आराम के साथ चल रहा है ना, एकदम मस्त है ना। बस अब आप ये मुझे ये बता दो यार दोस्त, ये, ये चीज़ कराऊँ मैं, ये एक काम करते हैं ना, तुम्हें होमवर्क दूँ मैं नेक्स्ट लेक्चर में, तो मैं करा ही दूंगा वैसे, हाँ, क्योंकि टेबल वगैरह बनवानी है, है ना, मैचेस ये सब चीज़ करानी है, तो नेक्स्ट लेक्चर में तो सी एस एस करा ही सकते हैं ना, क्योंकि देखो हमने टेलविंड तो इंस्टॉल कर ही ली है ना, टेलविंड तो इंस्टॉल कर ही ली है। अब क्या करना है, अभी बस ये चीज़ सेट करनी है, इनको कार्ड्स में बनाना है, ठीक है। तो ये क्या तो नेक्स्ट लेक्चर में करा दूंगा मैं, और तुम्हारे लिए होमवर्क है, तुम थोड़ा सा खुद से ट्राई करना, टेलविंड वगैरह तो कर लिए। बाकी ये अभी हमारे पास क्या है, एक फिक्स्ड डेटा है, उस, उसके थ्रू आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे डायनामिक डेटा लगा दूंगा तो डायनामिक चीज़ें होने लगेंगी, सही है दोस्त, हाँ ये तो तुमको ऑब्वियसली पता ही होगा, सही है, ठीक है जी। तो अभी मैं कह रहा हूँ इतना, इतना ही रखते हैं, ठीक है, इतना ही रखते हैं इस लेक्चर, इस वीडियो में। बाकी हमने यही फंक्शन डेवलप किया अभी तक। ये तुम्हें ये चुटकी बज, ये जो चालीस मिनट लगे हैं ना, ये फ्यूचर में बिल्कुल नहीं लगेंगे दोस्त, सच्ची बता रहा हूँ।
बैक पत, ये कहीं ना कहीं तो देखो नीड आने वाली है इसकी, ठीक है। तो ये चीज़ पता होनी चाहिए, बेसिक functionality है, बेसिक functionality है कि तुम कैसे इस चीज़ को React में डेवलप करोगे ना। टोगल बटन हमने बनाया, ये यूज़ रेफ का यूज़ किया है, सही है। फिर तुमने ये वाली देखी सी एस एस, ठीक है, ऑन क्लिक में बटन कैसे कैसे तुम पास कर रहे हो, तुमने ये ऑफ सेट ऑफ लेफ्ट, अच्छा एक तुम्हारे लिए होमवर्क है, ऑफ सेट राइट करके कुछ चीज़ होती है क्या, सर्च करना, सही है। तो ये सारी चीज़ें आपने सीखी, फिर ये करंट स्टाइल वही रेफरेंस वाला, तो इतनी सारी चीज़ें तो यार सीख ली हैं तुमने ना, मज़ा आने वाला है फ्यूचर में, सच्ची बता रहा हूँ, ठीक है। तो अभी इस लेक्चर में देखो यार इतने ही रखते हैं ना, ज़्यादा लंबा लेक्चर था नहीं है, बेसिक सी हमने चीज़ करी है और होप सो तुम समझ गए होंगे। और जो ट्यूसडे लेक्चर आएगा, अब ये नहीं पता मुझे आप कब देख रहे हो कब नहीं देख रहे हो, बेसिकली जो लेक्चर आएगा कब हमारा, ट्यूसडे, डेट मुझे याद नहीं है क्योंकि कल तो ये लेक्चर आ जाएगा, सही है। पार्ट नंबर फोर है ना, उसमें हम पॉइंट्स टेबल बनाएंगे और काफ़ी हद तक उसमें हम बनाएंगे ना, थोड़ा बड़ा लेक्चर होगा वो, सही है। तो उसमें पहले कह रहा हूँ थोड़ा बड़ा लेक्चर होगा, मज़ा आएगा, सही है। दो पार्ट में उसको मैं रिकॉर्ड करूँगा, मज़ा आएगा उसमें। तो अभी इस वीडियो में इतने रखते हैं, सही है। बाकी तो कुछ ऐसा है नहीं है ना, बाकी हम ये डेवलप कर लेंगे, ठीक है, ये कर लेंगे, ठीक है। और हमने एक चीज़ और नहीं देखी है कि ये जो इमेजेस हैं ना, इनको भी ला, लाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि पता है अभी मैं क्यों नहीं ला रहा हूँ, ये बहुत सारी इमेजेस हैं दोस्त, है ना, रिक्वेस्ट मारूंगा सारी ख़त्म हो जाएंगी, ठीक है। तो थोड़ा सा भी मैं बताऊंगा तुम्हें कैसे कैसे क्या सीन है, वो करेंगे। तो काफ़ी सारा है ना, इस प्रोजेक्ट को अच्छे से करेंगे, फिर मैं तुम्हें लाइफ साइकिल समझाऊंगा, फिर और प्रोजेक्ट आएंगे, फिर जाके मतलब ये समझ लो कि ये जो महीना चलने वाला है मई, इसमें हमारी React ही चलेगी सिर्फ, है ना। फिर जो हमारी मई के बाद जून आएगी, बैक एंड स्टार्ट हो जाएगा, मज़ा आएगा काफ़ी बैक एंड में, ठीक है। तो देखो इस कोर्स तो स्लो चल रहा है तो मुझे पता है दोस्त, है ना, और फास्ट वाला काम भी नहीं है, चलने दो ना, जब एक बार कंप्लीट होगा फिर कोई देखेगा उसको मज़ा आएगा दोस्त, है ना। अब ये थोड़ी कि मैं एकदम एकदम करा दूँ जो करंटली देख रहे हो सिर्फ उनके मज़े के लिए, फ्यूचर में कोई आया तो उसको समझ में ना आए। लेकिन अगर फ्यूचर में कोई फर्स्ट ईयर में होगा, मतलब कभी भी वो अपनी वेब डेव सीखेगा, सही है, तो वो अगर पहले लेक्चर से लेके बैठेगा तो उसको ऐसा मस्त सा मिलेगा ना पूरा एकदम, ओ भाई साहब मज़ा आ जाएगा उसके लिए, ठीक है। सारे लेक्चर पढ़े हैं ना तो मज़ा आएगा उसको, है ना। जो लेकिन उसके लिए दिक्कत है कि जो एकदम अभी देख रहा है कि भाई सब अभी दे दो, सब कुछ अभी दे दो, इसके बाद ये लेक्चर दे दो, उसके बाद वो लेक्चर, यार अभी रुको यार थोड़ा सा, है ना। तो वही, तो यहाँ भी वही चीज़ है ना, यहाँ भी वही चीज़ है। क्या हम यहाँ वही चीज़ नहीं कर सकते? क्या हम यहाँ पे वो चीज़ नहीं कर सकते? ये जो वो चीज़ बनी हुई है, देखो ये वही फीचर है, है ना, वही फीचर है। कैसे करेंगे बताओ, बताओ कैसे करेंगे? बटन रेंडर कराए होंगे, सिंपल सी चीज़ें तो हमें समझ में आ गई, ठीक है, बटन रेंडर कराए होंगे। अब जब मेरे दोस्त बटन रेंडर करा दिया हमने, ठीक है, न्यूज़ वाला सेक्शन भी देखेंगे, बनाएंगे ना, न्यूज़ वाला सेक्शन भी बना सकते हैं वैसे तो, यस।
ठीक है, बनाएंगे न्यूज़ वाला सेक्शन बनाएंगे। स्टैट्स के लिए यार मैंने देखा था एपीआई थोड़ा सा, उसमें थोड़ी सी दिक्कत है। ये यार रिक्वेस्ट का खेल है यहाँ पे, मतलब ये पेड है एपीआई, अगर ये फ्री होती ना भाई सारा कुछ ये पूरा का पूरा बना लेते हैं, है ना, ये पूरा का पूरा बना लेते हैं। बट हाँ कोशिश तो अभी भी रहेगी, बनाएंगे, सही है। चलो जी, तो काफ़ी कुछ है अभी बनाएंगे ना, अच्छे से अच्छे प्रोजेक्ट बनाएंगे, मज़ा आएगा। ठीक है दोस्त, ठीक है जी। तो इस लेक्चर में मेरे दोस्त इतना ही है, सही है, इतना ही है। मैं मिलता हूँ तुमसे नेक्स्ट लेक्चर में, और कोशिश करना इसको तुम थोड़ा सा खुद से कार्ड वार्ड बनाओ, थोड़ी सी मदद मेरी करो तुम बनाने में, ठीक है, मज़ा आएगा। बाकी तो इस लेक्चर में इतना ही है, सही है। और बस जी, मिलते हैं तुमसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।